आज की वीडियो में हम exercise 9.1 का पार्ट 2 करने जा रहे हैं और इसमें हम कुशन अबर 3 से अपना काम शुरू करेंगे इसके प्रिविएस वीडियो में हमने पार्ट 1 किया था जिसमें हमने पैराबोला को डिटेल से डिसकस किया था जिसमें पैराबोला के सारे जो भी इसकी टर तो इसमें की एक्वेजिन क्या होंगी आज की वीडियो में हम कुशन नबर 3 से अपना काम शुरू करने जा रहे हैं और कुशन नबर 3 में यह है कि find the equation of पैराबोला whose focus is 1,2 and the directrix equation is 3x-5 is equal to 0 तो स्टूडेंट यहां पर focus हमें given है 1,2 पर तो अगर मैं इसको एक रफली सा ड्रॉप करूँ तो यह कुछ इस तरहां से होगा यहां पर ड्रॉप करते हैं इसको एक रफली सा यहां पर x-axis y-axis ड्रॉप कर लेते हैं पहले और इसको हम 1,2,3,4 यहां पर minus 1 यह x-axis है minus 2, minus 3, minus 4 और यह y-axis 1,2,3,4 और यह negative y-axis यह हो जाएगा minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 and so on इसका focus है 1, minus 2 पहे, x का 1, y का minus 2, यहां पर इसका focus होगा तो यह focus है हमें given है और दूसरा यह कि हमें इसका directrix की equation given है directrix की equation हो जाएगी 3x-5 is equal to 0 लिखा हो है और अगर हम इसको इस तरहां से लिखें तो यह हो जाएगा x is equals to 5 by 3, right? तो x is equals to 5 by 3 का मतलब यह है x is equals to 1.67 का मतलब है कि कहीं इसकी line directrix की इस तरहां से ड्रॉगी 1.67 पे इस तरहां से ड्रॉगी ठीक है एक random सा बना रही हूँ अगर आपको proper देखना है तो proper यह इस शेप में बनेगा मैं आपको दिखा देती हूं यहां पे यह इस शेप का बनेगा यह एक vision of directrix है मेरे पास जो के x is equals to 5 by 3 पे है एक vision of directrix है यह इसका vertex है और यह इसका हमारे पास focus का point है ठीक है यह इस शेप का parabola है understand के लिए देखने के लिए मैंने बनाया है यह मैं आपको वैसे नहीं नहीं करने के लिए मैंने आपको बताया कि कि स्वेंस कि कैर ला यहां पे बनेगा तो अब चृत्व में क्या कर ktoë नहीं है directrix is parallel to y-axis यह कैसे पता चला हमें जब हमने equation देखी directrix की यह थी x is equal to 5 by 3 और 5 by 3 की line कैसे draw होती है यह हमने देख ही लिया line इसकी parallel to y-axis draw होगी और हमने यह assume किया let p x y be any point of parabola जो parabola का अपना कोई point है अब student parabola की definition यह थी कि अगर मैं focus से distance निकालूं इस point का focus मैंने f कह दिया यह distance equal आना चाहिए से अगर मैं distance निकालूं point p का directrix से distance of p from directrix this is the definition of parabola इसको मैंने equation 1 का नाम दे दिया और equation 1 में हमने क्या करना है यहां पर अगर मैं आपको इस के जरी से explain करूं let's say मेरे पास यहां पर कोई point मौझूद है कोई point यह मेरे पास मौझूद है parabola का point है मुझे क्या करना है इस point से लेके अपने focus तक का distance निकालना है focus को मैंने f से represent कर दिया इसको मैंने इस directrix वाली line से निकालना है अब यह दोनों distance equal होने चाहिए this is the definition of parabola अगर यह दोनों equal हो जाते हैं तो हम parabola की equation निकाल सकते हैं यहां पर राइट तो अब हमने क्या करना है कि पहले पी भी एक point है मेरे पास इसको हमने कह दिया था x y का point है और f तो हमें given है focus question में ही focus है हमेरे पास one comma minus two पहले तो हम इन दोनों के दर्मियान distance between two point का formula लगा लेंगे और इस line की हमें equation given है जो के है three x minus five is equal to zero और इसका distance निकालने के लिए इस point के साथ हम point two line distance find out कर लेंगे ठीक है अब हम यहां पर वापिस आते हैं पहले पी टू एफ निकालते हैं यहां पर सबसे पहले हम पी टू एफ निकालने जा रहे और पी टू एफ निकालने के लिए हमें formula पता है यह होता है x2 minus x1 का square plus y2 minus y1 का square और इसमें x1 क्या होगा मेरे पास x1 और y1 जो होगा focus का point x1 is 1 and y1 is minus 2 और x2 और y2 यह basically उस point जो parabola पे हैं यह वो point होगा मेरे पास अब यह निकाल लेते हैं x2 minus x1 यानिके यह हो जाएगा x minus 1 का square y2 minus y1 यह हो जाएगा y minus minus 2 y plus 2 का square अब इसका हम break it open करें तो whole square का formula open होगा a square minus 2ab plus b square और यहां से भी a square plus 2ab 2 यहां पर भी मौझूद है 2 formula का भी मौझूद है plus b square तो pf हमारे पास आ जाएगा x2 plus y2 minus 2x plus 4y plus 5 इसको अपने पास रखतें इसको equation 1 में put करेंगे लेकिन इससे पहले हम दूसरा distance भी find out कर लें और यह होगा मेरे पास distance of p distance of p from directrix और एक point है और एक line है इसका formula भी हमें आता है इसका formula यह होता है कि आप क्या करें a x naught plus b y naught plus c और इसको divide करवा दें under root a square plus b square के साथ अब equation of line यह जो line है यह क्या है मेरे पास 3x minus 5 is equal to 0 अगर मैं c की value आ जाएगी minus 5 right a b c इस तरह से हम निकालते हैं तो d is equal to a क्या है मेरे पास 3 x naught y naught क्या है जो peak point है और p point क्या है मेरे पास x, y x naught हो जाएगा x b तो है ही नहीं और c है minus 5 और यह divide होगा a square plus b square a है मेरे पास 3 को square b b तो है यह नहीं 0 है तो इसको solve कर रही हो जाएगा 3x minus 5 upon under root 3 square square से root cancel तो सिर्फ मेरे पास रह जाएगा 3 अब यह दोनों चीज़ें हमारे पास आ गई distance of p from directrix भी आ गया pf भी आ गया तो इन दोनों को उठाके equation 1 में put कर देंगे put in equation 1 तो pf की जगह पे यह पूरी चीज़ हम mention कर देंगे x square plus y square minus 2x plus 4y plus 5 और दूसरी साइट पे आ जाएगा 3x minus 5 upon 3 अब हम यह root खतम करने के लिए square on both side करेंगे squaring on both side तो यह हो जाएगा हमारे पास square यहां से cancel हो जाएगा तो यह जाएगा x square plus y square minus 2x plus 4y plus 5 और इस side पे आ जाएगा 3x minus 5 upon 3 का square अब यहां से 3 का square करते हैं और यहां से a minus b whole square का formula open करना है तो यह जो 9 है यहां के multiply हो जाएगा x square plus y square minus 2x plus 4y plus 5 इससे multiply होगा और यहां पे हम a square minus 2ab a की है value 3x b है 5 plus b square जो की हो जाएगा 5 square a minus b whole square का formula open किया है इसको multiply करवा देते हैं अंदर 9 2 जा 18x 9 4 जा 36y 9 5 जा 45 और यह हो जाएगा 3 3 3 का square 9 x square 5 2 जा 10 10 3 जा 30 x 5 का square 25 9 x square से 9 x square cancel out हो गया यहां पे रहे गया 9 y square minus 18 x और यह plus 30 x हो जाएगा क्योंकि वहां से जब इस साइट पर आएगा तो 36 y plus 45 और 25 भी minus का हो जाएगा तो equation आ जाएगी 9 y square minus 18 plus 30 is plus का 12 x plus 36 y plus 20 is equals to 0 this is the equation of parabola यह parabola की वह equation है जिसका focus 1, minus 2 पे है और इसकी equation of directrix है यह में given थी यह 3 x minus 5 is equals to 0 पे अब student question number 4 पे भी हमने equation of parabola find out कर नहीं है और focus इसका है 3,4 पे और directrix की equation हमें given है तो उसी तरह से यहां पे भी हमने एक point assume किया कि P x y कोई point है parabola पे और हमने यह देखना है कि focus से उस point का distance equal होना चाहिए उस point का directrix की से जो distance आएगा दोनों equal होना चाहिए तो आप x1 की value हो गई मेरे पास 3 y1 हो गया मेरे पास 4 तो PF निकालने के लिए हम क्या करेंगे अंडर root x2 minus x1 x2 is x and x1 is 3 का square plus y minus 4 का square तो यह हो जाएगा x2 minus 3 to the 6 x plus 9 plus y square minus 4 to the 8 y plus 4 for the 16 तो यह equal हो जाएगा PF is equals to x2 plus y square minus 6 x minus 8 y और यह 16 plus 9 हो जाएगा 25 अब distance of p निकालना है दुबारा से जब मैं इसको compare करवाऊंगी x plus y minus 1 को तो यहां से मेरे पास इसको compare किस्ते करवाना है ax plus by plus c is equals to 0 जो case standard equation of line होती है हमारे पास तो a की value आजाएगी 1, b की भी आएगी 1 और c की आएगी मेरे पास minus 1 और x not तो मेरे पास x है और y not मेरे पास y है यह भी लिख देते है x not is equals to x and y not is equals to y तो अब d किसके equal हो जाएगा a की value है 1, x not है x, b की value है 1, y not है y और c is minus 1 और यह divide होगा under root a square plus b square, 1 का square plus 1 का square तो इसको solve कर लेते हैं यह आजाएगा x plus y minus 1 upon under root 2 अब यह सारी values उठाएंगे और equation 1 में put करेंगे pf की value भी यहां से put करेंगे यह जो आई है और यहां से यह जो d आया है distance of p from directrix यह भी हम put करेंगे यहां पर तो यह पहले pf की value put करते हैं यह है under root x square equation 1 implies that under root x square plus y square minus 6x minus 8y plus 25 चेक कर लिए यह है इस साइट पे आजाएगा मेरे पास x plus y minus 1 upon under root 2 का square under root 2 है basically अब square करेंगे square on both side taking square on both side तो यहां से root cancel हो जाएगा square से तो यह रह जाएगा x square plus y square minus 6x minus 8y plus 25 और इस साइट पे x plus y minus 1 का square under root 2 के उपर भी square लगेगा root square से cancel होके denominator में सिर्फ 2 रह जाएगा और इस साइट पे जब 2 आएगा तो multiply हो जाएगा अब student यहां पे a plus b plus c का whole square का formula open करना है तो formula मैं यहां पे लिख देती हूं a plus b plus c का whole square यह equal होता है a square plus b square plus c square plus two times of a b plus two times of b c plus two times of c a तो यहां पे तो इसको multiply करवा लेते हैं simple 2x square plus 2y square a to the 16y 25 to the 50 और इदर a का square यानिके x का square plus y का square plus one plus two times of a b यानिके xy bc यानिके यह हो जाएगा minus y c a यानिके minus x और बाहर two multiply हो रहा है तो अब इसको solve कीजिए यह हो जाएगा 2x square plus 2y square minus 12x minus 16y plus 50 is equals to x square plus y square plus one plus 2xy minus 2y minus 2x अब इसको बस simplify करना है तो equation of parable हमारे पास आ जाएगी simplify कैसे करें यह 2x square है x square इदर आ जाएगा तो minus x square हो जाएगा तो लिख देते हैं 2x square यह हो जाएगा minus x square फिर है 2y square minus y square फिर यहाँ पे है minus 12x यह 2x जब इदर आएगा तो plus का 2x हो जाएगा minus 16y minus 2y दर आएगा तो plus का 2y हो जाएगा 2xy रह गया इसको भी दूसरे साइट पे ले आएगा और यहाँ पे 50 है और 1 जब इस साइट पे आएगा तो minus का 1 हो जाएगा 2 minus 1 is x square 2 minus 1 is y square minus 12 plus 2 minus 10x minus 16 plus 2 is minus 14y minus 2xy plus 49 is equals to 0 this is the equation of parabola this is your required result student question number 5 करने जा रहे हैं question number 5 में हम equation of parabola find out करना है और इसका vertex भी गिवन है और focus भी गिवन है तो स्टूडेंट सबसे पहले vertex को देखके हमें समझ में आता है कि vertex इसका origin पे है क्योंकि 00 की equation है its mean vertex is at origin और focus कहां पे है इसका 5,0 पे अगर मैं इसको compare करवाओं तो यह है a,0 और a की value यहां पे आ गई मेरे पास 5 तो जो यह a की value 5 है और यहां पे यह बात समझ में आ गई कहां पे y-axis 0 है मतलब y की value 0 है जब y की value 0 है इसका मतलब है focus is on x-axis और जब focus x-axis पे हो and vertex origin पे हो तो मारे पास equation क्या हो जाएगी इसकी y square is equals to 4 ax right तो y square a की value हमने अभी निकाल लिया focus से a की value है 5 in 2x तो यह हो जाएगा y square is equals to 5 4s are 20x तो this is the equation of parabola whose vertex is at origin and focus is 5 0 अब हम यहीं पे इसी का part 2 करते हैं इसमें हमें vertex भी given है vertex की coordinates है 0,0 और इसके साथ focus भी हमें given है focus है इसका 0,2 2 अब इसको solve करने के लिए again vertex origin पे है vertex is at origin और focus कहां पे है इसका y axis पे क्यूंकि यह x होता है यह y होता है x की value 0 कहां पे होती है y axis पे focus is on y axis इसकाम के लिए हम equation कौन सी use करेंगे equation हम use करेंगे x square is equals to 4a y यह आपको यह सारा जो table मैंने दिखाया था यहां पी मैं आप से table share करती हूं यह table है कि जिसमें हमारे पास vertex origin पे हो और दूसरी चीज़ हमें लिख सकते हैं तो इसकी equation होगी x square is equals to 4a y तो यह table आपको mind में होना चाहिए जो मैंने आपको previous part में details explain किया था तो यहां से हम a की value भी निकाल लेते हैं 0,a तो a की value यहां से निकल आएगी minus 2 जब यह a minus 2 हम अपनी equation में put करेंगे तो x square is equals to 4a की value हो जाएगी minus 2y तो यह इसकी equation of parabola आगई हमार पास अब इसी का next part करते हैं और next part जो के 3 है इसमें vertex value हमें given है vertex हमारा है 1,3 और focus है 1,2 पर अब इसकी equation हमने find out करनी है students तो vertex तो हमें पता है h,k है vertex h,k और हमें given क्या है 1,-3 तो h की value आ गई 1 और k की value है minus 3 अब जब हम अपने vertex को गौर से देखें तो यहां पे जो 1 है यहां पे भी 1 ही है यानिके focus की value h ही है तो focus की value अगर same है जो के vertex की value है तो इसका मतलब यह है vertex हमारा है h,k और focus हमारा होता है h, अब हमने क्या यहां पे दुबारा से अपना table देखना है यहां पे यहां पे अगर मेरा vertex h,k है और focus भी h ही है मतलब h तो focus की value हो जाएगी h,k प्लस a तो h और h तो same है यहां से हमें पता चल गया कि equation यह वाली use होगी यह वाली equation use इसलिए नहीं होगी क्योंकि यहां पे h है पर यहां पे h प्लस a है तो यहां पे number change हो रहा होगा लेकिन अब वो number same है इसलिए हम यह काम करते हैं कि यहां पे जो focus है उसको represent करते हैं किससे h,k प्लस a से तो focus जो है h,k प्लस a इसकी value हमें given है जो के है 1,2 तो h की value तो 1 आ गई यह तो हमें पहले से ही पता थी vertex से पता चल गई थी k प्लस a is equals to 2,a की value हम कैसे निकालेंगे,2 minus k करके और k की value हमने vertex से निकाली भी थी minus 3 थी, तो a is equals to 2 plus 3 that is equals to 5, तो a की value हमारे पास आ गई 5 तो equation of parabola हमारे पास क्या होती है अगर axis of symmetry parallel to y-axis हो और यह हमें पता चल गया था जब हमने यह proof के था vertex और इसका focus x-axis पे है तो axis of symmetry is parallel to y-axis with vertex h, k तो इसकी equation क्या होगी हमारे पास? x-h square is equals to 4a y-k तो h की value है 1, a की value है 5 और k की value है minus 3 सारी values put कर दीजिए, यह जाएगा x minus 1 का square, 5 fours है 20 और y plus 3 this is your required result और अगर solve करना है further, तो इसको bracket open कर लीजिए, यह जाएगा x square minus 2x plus 1 is equals to 20y, 23 is a 60 तो x square minus 2x, इनको इस side पे लियाए, minus 2y हो जाएगा 60 को भी देड़ लियाए, तो minus 59 is equals to 0 हो जाएगा यहाँ पे भी आप stop कर सकते हैं तो यह हमारा final result ही आगिया है अब इसी का part 4 करते हैं पार्ट 4 में भी हमें vertex given है vertex की value हमें given है 2,4 और focus हमें given है 3,4 अब student यहाँ पे ज़रा गौर कीजेगा तो यहाँ पे मैं पता चलेगा कि यह जो vertex की value है यहाँ पे h, k होती है vertex तो यह तो है h, k तो यहाँ पे k change नहीं है k same ही है यहाँ पे 4 है तो यहाँ पे भी 4 है तो हम अपने table पे वापिस जाते हैं और देखते हैं कि ऐसी कौन सी एक version of parabola है जिसमें k same रहता है तो यहाँ हम गए तो k same रहता है मतलब यहाँ पे भी k है और यहाँ पे भी k है तो यह वाली एक version होगी जिसमें हमारे पास k same रहेगा तो इसको लिख लेंगे अपने पास इससे पहले हम h k और a की value निकाल लें तो यह हमारे पास हो जाएगा h plus a और यह हो जाएगा k तो सबसे पहले vertex हम निकाल लेते हैं vertex निकल आएगा h, k is equals to 2, 4 तो h की value आजाएगी 2 और k की value आजाएगी 4 राइट अब इस focus से focus क्या है h plus a, k अब यह किसके equal है 3, 4 के तो इसका मतलब यह है कि h plus a equal है 3 के और दूसरी value है k equal हो गया 4 के तो a की value हम निकालेंगे 3 minus h करके h की value हमें given है जोके 2 है तो a की value आजाएगी 1 अब a की value भी आ गई h और k की values भी आ गई इन सब values को उठाएगे और अपनी equation में put करेंगे और equation भी कौन सी जोके जिसका axis of symmetry parallel to x-axis हो axis of symmetry is parallel to x-axis parallel to x-axis तो equation जो हम use करेंगे वो होगी y minus k का square is equals to 4a x-h तो k की value हमें given है कि हमने भी निकाला है 4 is equals to 4a की value है 1 x-2 तो यह हो जाएगा y minus 4 का square is equals to 4x-2 तो यह हमारा final result है चाहे तो इसको यहीं पे चोड़ दें चाहे तो इसका whole square का formula open करके इसको end तक आप solve कर लिजे तो student इस तरहां से हमने इसके सारे parts कर लिए हैं जिसमें हमें focus और vertex given था और इसकी help से हमने इनकी equations develop कर लिए हैं तो इस video का हम यहीं तक रखते हैं इसके बागी parts देखने के लिए मेरी next video ज़रूर देखिएगा Thank you so much